अक्सर लंच और डिनर के बीच का जो टाइम होता है, यानी कि शाम के वक्त, हम सभी को हल्की फुल्की भूख लगती है। तो हम सोचते हैं कि कुछ ऐसा खाने को मिल जाए जो चटपटा, टेस्टी और हेल्दी भी हो। तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ roasted chana chaat, जो टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी होती है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। roasted chana chaat बनाने के लिए मैंने एक कटोरी भुने चने लिए हैं, जो आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएंगे। ये काफ़ी हेल्दी होती हैं क्योंकि इसमें आयरन, पोटेशियम, प्रोटीन, फाइबर काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। अब इसे एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हाफ कटोरी Roasted peanut ले लेंगे। पीनट भी हमारी बॉडी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। हाफ कटोरी बारीक कटा प्याज, हाफ कटोरी टमाटर, हाफ कटोरी खीरा, हाफ कटोरी बॉईल किए हुए आलू जिसे कि मैंने डाइस कर लिया है, हाफ कटोरी अनार के दाने, वन टेबलस्पून बारीक कटी हरी मिर्च। यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसे स्किप कर दें। थोड़ा सा हरा धनिया, चाट में धनिया का बढ़िया फ्लेवर आता है। अब इसमें वन फोर टेबलस्पून नमक, वन फोर टेबलस्पून लाल मिर्च powder, half tablespoon chaat masala डाल देंगे। चाट मसाले की जगह आप ब्लैक Salt भी डाल सकते हैं। अब चाट को चटपटा बनाने के लिए एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट डालेंगे और वो है Green chutney. इससे चाट काफ़ी चटपटी बनती है। मैं दो टेबलस्पून Green chutney की डाल रही हूँ। अब इसमें हाफ Lemon निचोड़ कर डाल देंगे। इससे चाट काफ़ी चटपटी बनती है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। शाम के वक्त जब बच्चे खेल कूद कर आते हैं तो आप ये हेल्दी सी चाट की रेसिपी बनाकर बच्चों को खिलाएंगे तो देखना वो मिनटों में चट कर जाएंगे, क्योंकि ये होती ही इतनी टेस्टी है। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। roasted chana हमें डेली किसी न किसी फॉर्म में ज़रूर खाना चाहिए, चाहे वो चाट हो, नमकीन चना हो या फिर गुड़ चना हो। इससे हड्डियाँ मजबूत बनती हैं और इम्यूनिटी भी बूस्ट होती है। तो देखा आपने ये कितनी बढ़िया बनी है। तो आप भी इसे घर पर ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ये रेसिपी आपको कैसी लगी। Thanks for watching.